दोस्तों, इस सेशन में हम सीखने वाले हैं रिमूवल Replacement की एक जबरदस्त टेक्निक, जिसको देखकर समझकर आपको मजा आ जाएगा और क्वेश्चंस बिना पेन पिक किए केवल एक से दो सेकंड में सॉल्व होने लगेंगे। तो आइए देखते हैं इस सवाल। इस टाइप के क्वेश्चन आपको अक्सर एग्जाम में देखने को मिलते हैं। A vessel contains milk and water in the ratio three to two. What part of the solution must be removed and replaced with water so that milk and water का जो रेशियो है that becomes one is to four, right? तो पहले रेशियो क्या था थ्री is to to और अब रेशियो क्या बन जाता है वन is to four. हमें बताना है कि हमें मिक्सचर का कितना पार्ट रिमूव करना है और उसको पानी से रिप्लेस करना है। अब आप मेरे को एक बात बताइए, मैं जितनी भी जितना भी क्वांटिटी निकालूंगा उतना मैं पानी मिला दूंगा, मतलब टोटल सेम रहेगा, मतलब इनिशियल से लेकर फाइनल तक टोटल सेम रहेगा, राइट? वाटर यहां पर इंक्रीज होगा और मिल्क डिक्रीज होगा, because we know कि टोटल जो है मिल्क और वाटर का सम है, ठीक है? टोटल जो है मिल्क और वाटर का सम है, तो वाटर में जितना इंक्रीज होगा मिल्क में उतना ही डिक्रीज होगा। मैं चाहूं तो डायरेक्ट आपको ट्रिक बता सकता हूं, पर मैं उसके पीछे का बैकग्राउंड भी बताना चाहता हूं आपको, ताकि आपको कॉन्सेप्ट भी समझ में आए। तो मैं ये कह रहा हूं कि भाई जो टोटल है, टोटल है वो है मिल्क प्लस वाटर। अब अगर मैंने सॉल्यूशन निकाला तो उसमें मिल्क और वाटर दोनों निकले और मैंने उसको पानी से रिप्लेस कर दिया, तो डेफिनेटली पानी की क्वांटिटी बढ़ी, और टोटल अगर मुझे सेम रखना है तो उसी मतलब उतनी ही क्वांटिटी से मुझे मिल्क को डिक्रीज करना पड़ेगा। टोटल सेम क्यों रखना है? Because जितनी क्वांटिटी मैं निकाल रहा हूं उतना पानी मिला रहा हूं, so that means total is same. तो अगर वाटर बढ़ रहा है तो उतनी ही क्वांटिटी में से मिल्क जो है डिक्रीज होना चाहिए और टोटल सेम रहना चाहिए। तो जरा इन दोनों रेशियोज में आप देखो टोटल क्या है, three plus two five and four plus one five. तो मैं यहां सीधे देख रहा हूं कि दो पार्ट मिल्क कम हुआ और दो पार्ट वाटर बढ़ गया, राइट? अच्छा, एक चीज और आपको पता होनी चाहिए कि इंडिविजुअल कंपोनेंट में जितने परसेंट की कमी आती है या जितने फ्रैक्शन की कमी आती है, टोटल में भी उतने ही परसेंट की कमी आती है। जैसे कोई भी सॉल्यूशन है, अगर मैं टोटल में दस परसेंट कम करता हूं तो उसमें मिल्क और वाटर का जो, जो क्वांटिटीज हैं वो भी दस दस परसेंट से कम होंगी, ये तो फैक्ट है, राइट? तो हम ये कह सकते हैं कि मिल्क में अगर दो पार्ट कम हुआ है थ्री पर, तो टोटल में भी दो पार्ट निकाला होगा थ्री पर, मतलब two by three is correct answer. खत्म। मतलब मुझे कुछ भी नहीं करना था इस क्वेश्चन में, ये तो मैंने लिखा है केवल आपको समझाने के लिए। आपको बस ये देखना था कि थ्री is to to है और यहां पर रेशियो है four is to one is to four, total already same है। अगर सेम नहीं होगा तो सेम बना लेंगे, जैसे कि हम अगले सवाल में देखने वाले हैं। तो यहां पर फाइव है और यहां पर भी फाइव है, तो हमने कितना पार्ट मिल्क कम किया, दो पार्ट कम किया तीन पर, सो टोटल में से भी उतना ही पार्ट निकलेगा। तो टोटल का कितना पार्ट हम रिमूव करेंगे और रिप्लेस करेंगे पानी से, two by three, and that is the required answer. चलिए, अगर ये टोटल सेम ना हो तो क्या करना है, तो एक अगला एग्जांपल देखते हैं। A vessel is filled with liquid.
Water and syrup in the ratio three to five. तो वाटर और सिरप किस रेशियो में है? वाटर और सिरप किस रेशियो में है? थ्री टू फाइव के रेशियो में है। How much of the mixture must be drawn off and replaced with water so that the mixture becomes half water and half syrup? मतलब दोनों इक्वल इक्वल हो जाएं। तो इक्वल इक्वल हो जाएं तो अगर मैं पानी से रिप्लेस कर रहा हूं तो पानी बढ़ेगा, पानी बढ़ेगा तो सिरप क्या होगा, कम होगा। तो हम यहां पर देखते हैं कि टोटल हमें सेम बनाना है, तो अगर भाई टोटल सेम बनाना है तो यहां टोटल आठ है, आठ को मैं दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करूं तो इनको चार चार बोल सकता हूं, तो ये भी आठ हो गया, ये भी आठ हो गया, इक्वल इक्वल भी हो गए, राइट। तो हमने देखा कि पानी कितना बढ़ा, एक बढ़ा, सिरप कितना कम हुआ, एक कम हुआ। मतलब मैंने ड्रॉ कितना किया है, कितना विड्रॉ किया है, एक पार्ट सिरप का, कितने में से, पांच में से। अगर मैंने एक पार्ट पांच में से कम किया है सिरप का, सो टोटल का भी वन फिफ्थ ही हमने निकाला होगा। So the answer is simple, one by three, one by five, right. इसी तरीके से एक और देखते हैं, चलो एग्जाम्पल है ना, एक और एग्जाम्पल देखो। A jar contains a mixture of two liquids A and B in the ratio seven is to five. A and B का रेशियो सेवन इज टू फाइव था, ठीक है। 18 लीटर्स Mixture हमने ड्रॉ किया और जार को बी से फिल कर दिया, मतलब बी की क्वांटिटी बढ़ी तो ए की कम हुई। तो हम ये देखते हैं कि यहां पर रेशियो बन जाता है सेवन इज टू नाइन, राइट। ये जो रेशियो बन जाता है सेवन इज टू नाइन बन जाता है। तो पहली बात तो मुझे टोटल को सेम बनाना पड़ेगा। मैं देखता हूं यहाँ बारह है और यहाँ टोटल सेवन प्लस नाइन सोलह है, तो यहाँ ट्वेल्व है, यहाँ सिक्सटीन है। ट्वेल्व सिक्सटीन का एलसीएम होता है फोर्टी एट, फोर्टी एट लाने के लिए इसको फोर से मल्टीप्लाई कर दो और इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। So it will become twenty eight is to twenty and this will become twenty one is to twenty seven. तो क्या मैं ये देख पा रहा हूं कि ए कितना कम हुआ है, बिकॉज बी तो इंक्रीज हुआ है, तो ए कितना कम हुआ है, सेवन कम हुआ है, सेवन कम हुआ है ट्वेंटी एट पर। तो ए में कमी आई है सेवन की, किस पर, ट्वेंटी एट पर। तो सेवन बाई ट्वेंटी एट यानी कि one by four, seven by twenty eight यानी वन बाई फोर, यानी कि मैंने कितना पार्ट रिप्लेस किया है, one by four of total quantity. तो one by four of total quantity is the replaced quantity, और रिप्लेस्ड क्वांटिटी कितनी है, एटीन लीटर्स। तो one by four of total is eighteen, so total quantity must be eighteen four the seventy two. That is the required answer. Yes. तो अगर सवाल थोड़ा ट्विस्टेड भी है तो भी आप लगा सकते हैं, because you know the concept, you know the background behind this, है ना, आपको लॉजिक पता है। अगला सवाल ये आपके लिए होमवर्क है, है ना, एक सवाल आपके लिए होमवर्क है और इसका आंसर कमेंट में सभी को देना मैंडेटरी है, कंपलसरी है, राइट।
और ये टेक्निक आपको कैसी लगी ये भी जरूर बताइएगा यार, है ना। ऐसे अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है, नई नई चीजें लाने के लिए, है ना, एक प्रेरणा मिलती है, राइट। तो ये भी आप जरूर बताना। और साथ ही साथ ऐसी बहुत सारी चीजों के कॉम्बिनेशन से बनता है क्वांट, है ना, ये भी मैं आपको बता दूं। केवल यही टेक्निक नहीं, हर चैप्टर में ऐसी दसियों टेक्निक्स हैं। अगर आप ये सारी की सारी टेक्निक्स सीखना चाहते हैं, मैथ्स को बेसिक से हाई लेवल तक पढ़ना चाहते हैं, तो ये ब्रह्मास्त्र थ्री इन वन पैकेज है, राइट। इसमें क्या है, लक्ष्य बैच है, ठीक है, ये सारे वीडियो कोर्सेज हैं रिकॉर्डेड, है ना, विद पीडीएफ्स, एक साल की वैलिडिटी के साथ। शिखर डीआई भी इसमें है, मेंस डीआई का वीडियो कोर्स भी है, हाई लेवल डीआई जिसमें, तो थ्री इन वन कॉम्बो है। और उसके साथ साथ इसमें चार चांद लगाता हुआ चौथा जो, चौथी जो चीज है इसमें वो है डायमंड पैकेज, जिसमें तीन हजार से ज्यादा मौके हैं, जिसमें आप अनलिमिटेड जितना चाहो प्रैक्टिस कर सकते हो, है ना, बिल्कुल एग्जाम लेवल इंटरफेस पर और बहुत ही क्वालिटी क्वेश्चंस के साथ। तो ये सारी चीजें आपको ट्रिपल नाइन में अवेलेबल है, ठीक है, ट्रिपल नाइन में अवेलेबल है। और इस पर भी अगर आप एस एस ए टेन कोड का इस्तेमाल करते हैं तो you will get ten percent discount, right, एक साल की वैलिडिटी के साथ। Sumit sir academy dot com website पर जाइए या sumit sir academy app, Android app आप डाउनलोड कर लीजिए। आपको वहां पर ओपन करते ही फ्रंट में दिखेगा ब्रह्मास्त्र पैकेज, उस पर आप क्लिक कीजिए और इसमें एनरोल कर लीजिए और पूरा पढ़िए, है ना, सारी चीजें आप इसी तरीके से पढ़िए। तो ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क था, सभी को आंसर देना कंपलसरी है। और ये भी जरूर बताइएगा कि टेक्निक आपको कैसी लगी। Thank you so much. ऐसी और बहुत सारी टेक्निक्स जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thank you so much.